Hello everyone, I am back with another video and this is the remaining part of our previous video which was on the topic atomic orbitals, their shape, size and energy order. So so, पिछली वीडियो में हमने Atomic orbitals के बारे में पढ़ा था। तो Atomic orbitals क्या होती है कि न्यूक्लियस के चारों तरफ जो भी एरिया है अगर हम उसमें थ्री डायमेंशनली मूव करें तो जहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होगी, यानी कि ऐसा रीज़न जहाँ पर मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होगी इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की, वही होगी एटॉमिक ऑर्बिटल, वही रीज़न कहलाएगा एटॉमिक ऑर्बिटल। तो लास्ट वीडियो में हमने Atomic orbitals की एनर्जी के बारे में पढ़ा था और एस ऑर्बिटल की शेप के बारे में पता पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे पी ऑर्बिटल की शेप के बारे में, डी ऑर्बिटल की शेप के बारे में और नोट्स क्या होती हैं इसके बारे में। तो छोटा सा प्रीकैप कर लेते हैं कि एस ऑर्बिटल की शेप के बारे में हमने क्या पढ़ा था। एस ऑर्बिटल की शेप स्फेरिकल होती है, सब एस ऑर्बिटल सिमिलर होती हैं, आइडेंटिकल होती हैं। क्यों? क्योंकि इसमें जो शेप है वो स्फेरिकल है, कोई फ़र्क नहीं है। अब जो एस ऑर्बिटल थी उसमें एल बराबर ज़ीरो यानी कि एजीमुथल क्वांटम नंबर की जो वैल्यू है वो ज़ीरो होती है, ऐसे ही एम बराबर ज़ीरो होता है। इस वजह से जो एस ऑर्बिटल, ऑर्बिटल थी उसका ओरिएंटेशन केवल एक था और ये कैसी होती है, नॉन डायरेक्शनल होती है। नॉन डायरेक्शनल का क्या मतलब है ये अभी पी ऑर्बिटल और डी ऑर्बिटल में ज़्यादा समझ आएगा। चलिए तो देखते हैं पी ऑर्बिटल क्या होती है, कैसी शेप होती है पी ऑर्बिटल की। अब पी ऑर्बिटल स्टार्ट करने से पहले हमें ये तो पता ही है कि जो पी सबशेल है उसमें कितनी ऑर्बिटल होती हैं, तीन ऑर्बिटल होती हैं। यानी कि जो पी में खाने होते हैं, जब हम पी और सब सब शेल को बनाते हैं इस तरीके से, तो इसमें हम कितने खाने बनाते हैं, तीन खाने बनाते हैं। तो यही पी सब, सब शेल की तीन ऑर्बिटल होती हैं। तो इनका जो नाम होता है वो पी एक्स, पी वाई और पी जेड रखा गया है। और ये किस बेसिस पे रखा गया है, इनकी कोऑर्डिनेटेड एक्सिस की बेसिस पर रखा गया है। यानी कि हम आगे डायग्राम में देखेंगे कि इनकी जो ऑर्बिटल है, इनके जो लोब्स होंगे, ऑर्बिटल के जो लोब्स होंगे वो किस डायरेक्शन में ओरिएंटेड हैं, उसके बेसिस पर इनका नाम पी एक्स, पी वाई और पी जेड रखा गया है। चलिए देखते हैं। <clears throat> तो जो शेप होती है पी ऑर्बिटल की वो होती है डम्बल शेप। डम्बल्स आप जानते होंगे जिम में जो हम, अ, बाइसेप्स बनाने के काम में आता है वही होता है डम्बल शेप, यानी कि इस तरीके से ये होती है डम्बल शेप। तो जो पी ऑर्बिटल्स होती हैं उनकी शेप होती है dumbbell. For p orbital L is equals to one and M is equals to minus one, zero and plus one. ये हम पढ़ चुके हैं कि एल की जो वैल्यू होती है उससे माइनस से लेके प्लस तक एम की वैल्यूज़ होती हैं। यानी कि अगर एल की वैल्यू वन है तो माइनस वन से प्लस वन तक जितनी वैल्यूज़ होंगी वो सब एम की होंगी।
इसलिए जो पी ऑर्बिटल्स हैं उसके पास तीन ओरिएंटेशन होती हैं। ये जो एम की तीन वैल्यू आई, इससे हमें ये पता चला कि जो पी ऑर्बिटल है उसमें तीन ओरिएंटेशन होती है, यानी कि पी ऑर्बिटल तीन डायरेक्शन में बनी हो सकती हैं, जो कि होती हैं पी एक्स, पी वाई और P Z, which are degenerate. अब आप सोच रहे होगे डीजनरेट का मतलब क्या है। डीजनरेट हम उन ऑर्बिटल्स के लिए यूज़ करते हैं जिनकी एनर्जी एक जैसी होती है, यानी कि सेम एनर्जी होती है। तो ये जो पी एक्स, पी वाई और पी जेड है, इनकी एनर्जी सेम है, इसलिए ये आपस में डीजनरेट ऑर्बिटल्स कहलाएंगी। अब <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट, पी ऑर्बिटल में एक नोडल प्लेन होता है, यानी कि एक ऐसा समतल होता है जिसमें नोड प्रेजेंट हो। अब नोड क्या होती है? नोड एक ऐसा रीजन होता है, एक ऐसी, एक ऐसा स्पेस या एक ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की जो कैपेसिटी है, जो प्रोबेबिलिटी है, वो सबसे कम होती है। सबसे कम क्या कहें, बिल्कुल ज़ीरो ही होती है, ठीक है। तो P orbital have a nodal plane where the electron density is found to be zero. जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है या जो इलेक्ट्रॉन है, एक ऐसी जगह जहाँ पर ज़ीरो इलेक्ट्रॉन पाया जाए, या ज़ीरो प्रोबेबिलिटी है इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की, वो कहलाता है नोड। तो पी में एक नोडल प्लेन होता है। हमने एस में पढ़ा था कि एस में कोई नोड नहीं थी, ठीक है। P orbital has directional character because of P X, P Y and P Z. तो डायरेक्शनल कैरेक्टर से हमारा यही मतलब था कि जो इसके लोब्स होंगे, इस ऑर्बिटल के जो लोब्स होंगे वो एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के अलोंग लगे हुए होंगे, यानी कि किसी एक्सिस के ज़रिए हम उसके लोब्स को शो करेंगे। इसलिए ये जो पी ऑर्बिटल्स होती हैं वो डायरेक्शनल होती हैं। अब देखो, अब हम पी ऑर्बिटल्स की शेप्स देखते हैं कि जो हमारी तीन पी ऑर्बिटल हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, उनकी शेप किस किस तरीके से होती है। तो बहुत इजी है, हमने तीन एक्सिस खींची, हमारी एक्स वाई जेड तीन एक्सिस होती है, है ना। तो X axis, Y axis and Z axis. तो अगर जो लोब है, लोब यानी कि ये वाला एक हिस्सा और ये वाला एक हिस्सा, तो ये कितने हो गए, दो लोब्स हो गए। तो जो लोब हैं या फिर जो पी ऑर्बिटल है वो ऑर्बिटल एक्स एक्सिस पर या एक्स एक्सिस के अलोंग लगी हुई है, तो ये कौन सी ऑर्बिटल कहलाएगी, पी एक्स। सिमिलरली जो पी वाई है वो कौन, उसमें लोब्स कहाँ लगे हुए होंगे, वाई एक्सिस पर लगे हुए होंगे। और ऐसे ही जो पी जेड ऑर्बिटल होगी उसमें लोब्स कहाँ होंगे या फिर ऑर्बिटल कहाँ पे होगी, जेड एक्सिस पर होगी। देखो ये रही जेड एक्सिस पर, इसलिए ये हो गई पी जेड, ये रही वाई एक्सिस पर, इसलिए ये हो गई पी वाई, और ये रही एक्स एक्सिस पर, इसलिए ये हो गई पी एक्स।
अब आप देख रहे होगे यहाँ पे लिखा हुआ है नोड, नोड और नोड। तो ये वाला जो रीज़न है जहाँ पर ये जो लोब्स हैं वो आपस में इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये है नोड वाला रीज़न। नोड वाला रीज़न माने कि ये ऐसा रीज़न है ऑर्बिटल का जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी है, जो आशंका है, वो ज़ीरो है, यानी कि यहाँ इलेक्ट्रॉन नहीं पाया जाएगा। इलेक्ट्रॉन कहाँ पाया जाएगा? इन वाले हिस्सों में, लोब वाले हिस्सों में, ठीक है। चलो, तो ये हुई हमारी शेप ऑफ पी ऑर्बिटल। उसके बाद बढ़ते हैं डी ऑर्बिटल की तरफ। अब हमने देखा कि डी ऑर्बिटल में हमने पहले पढ़ा हुआ है कि जो डी सबशेल है उसमें कितनी ऑर्बिटल यानी कितने खाने होते हैं, पाँच, है ना। जब हम डी ऑर्बिटल बनाते हैं तो उसमें कितने खाने होते हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो डी सबशेल में कितने ऑर्बिटल होते हैं, पाँच ऑर्बिटल होती हैं। तो फॉर डी ऑर्बिटल एल बराबर टू होता है, यानी कि जो एजीमुथल क्वांटम नंबर है वो टू होता है। तो अब हमें पता है एम की वैल्यू क्या होगी, एल की वैल्यू से माइनस से लेके प्लस तक। तो एल की वैल्यू है टू, तो माइनस टू से लेके प्लस टू तक होगी एम की वैल्यू। अब इसके बीच में जितनी भी आ रही होंगी ना वो भी आपको इंक्लूड करनी पड़ेंगी। तो ये हो गया minus two, minus one, zero, plus one, plus two. इसका मतलब है हमने पीछे अभी पी ऑर्बिटल में पढ़ा कि एम की जितनी वैल्यू थी वो क्या बता रही थी कि जो ओरिएंटेशन है वो कितनी हो सकती है, है ना। तो अब इसमें पाँच वैल्यू हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो जब एम की वैल्यू पाँच है तो डी में कितनी ऑर्बिटल होंगी, पाँच ऑर्बिटल होंगी। तो उनके नाम किस तरीके से हैं, D X Y, D Y Z, D Z X, D Z square और पांचवी है D X square minus Y square. अभी हम देखेंगे कि ये किस किस तरीके से लगी हुई होती हैं एक्सिस पर। अब जो इम्पोर्टेंट बात है वो यही है कि ये जो पांचों ऑर्बिटल हैं वो भी डीजनरेट हैं। जैसे हमने पी में पढ़ा था कि पी एक्स, पी वाई और पी जेड डीजनरेट हैं, यानी कि इनकी जो एनर्जी है वो सेम है। उसी तरीके से ये D X Y, D Y Z, D Z X, D Z square, D X square minus Y square भी डीजनरेट हैं, यानी कि इनकी एनर्जी भी इक्विवेलेंट है या फिर इक्वल है। अब ये फाइव डीजनरेट ऑर्बिटल हैं तो इसे हम एक नाम और देते हैं, इसे कहते हैं फाइव फोल्ड डीजनरेसी, ठीक है, फाइव फोल्ड डीजनरेसी। आगे देखते हैं। For D X Y, D Y Z and D Z X the lobes are lying between coordinated axis. ये हमेशा याद रखना कि ये एक्सिस पर नहीं होंगी, एक्सिस के बीच में लाई कर रही होंगी। कौन सी कौन सी? D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स। ये जो तीन ऑर्बिटल हैं ये एक्सिस के बीच में लाई कर रही होंगी। और कौन सी एक्सिस के बीच में? वही एक्सिस जो इनके नाम में है। फॉर एग्जाम्पल अगर डी एक्स वाई है तो एक्स और वाई एक्सिस के बीच में जो जगह होगी वहाँ पर होगी ये वाली ऑर्बिटल। सिमिलरली जो हमने वाई जेड लिखा है तो वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के बीच में जो जगह होगी वहाँ पर ऑर्बिटल होगी ये वाली। ठीक है, अब इसके बाद देखते हैं दीज थ्री ऑर्बिटल्स, यानी कि कौन सी तीनों, ये वाली तीनों D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, इनको हम टी टू जी ग्रुप भी कहते हैं। आप आगे सिलेबस में पढ़ोगे जब हम स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं, ऑर्जल डायग्राम वगैरह पढ़ते हैं, या फिर हम देखते हैं कि डी ऑर्बिटल की जो स्प्लिटिंग है वो किस तरीके से होती है, उसमें हम पढ़ते हैं टी टू जी ग्रुप और ई जी ग्रुप। तो टी टू जी ग्रुप में क्या आता है, ये तीन ऑर्बिटल आती हैं D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स। उसके बाद जो D X square minus Y square है उसमें जो लोब्स होते हैं वो एक्स और वाई कोऑर्डिनेटेड एक्सिस पे लाई करते हैं, यानी कि एक्सिस पर ही होंगे, एक्सिस के बीच नहीं होंगे। ऐसे ही जो डी जेड स्क्वायर है उसमें जो दोनों लोब्स हैं वो जेड एक्सिस पे लाई कर रहे हैं और उसमें एडिशनली क्या होता है, एक्स वाई प्लेन में एक रिंग भी प्रेजेंट होती है। मतलब उस शेप में जो भी इन, इसकी शेप बताई गई है उसमें जो पी, जो डी ऑर्बिटल के लोब्स हैं वो तो जेड एक्सिस के अलोंग होते हैं और उसके अलावा एक्स वाई प्लेन में एक रिंग टाइप स्ट्रक्चर भी होता है, यानी कि एक लोब रिंग की शेप में एक्स वाई प्लेन में न्यूक्लियस के अराउंड प्रेजेंट होता है। आगे इसकी शेप देखेंगे तो ज़्यादा समझ आएगा। उसके बाद देखते हैं This set of two orbitals, that is Z, dz square और dx square minus y square is EG set। ठीक है, जो हमने ऊपर तीन पढ़े थे ये है टी टू जी सेट और ये दोनों आते हैं ई जी सेट में। उसके बाद E G set axial set होता है और जो टी टू जी सेट होता है वो नॉन एक्सियल सेट होता है। एक्सियल सेट और नॉन एक्सियल सेट से ये मतलब है कि देखो टी टू जी वाली कौन सी थी, D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, ये क्या थी, बिटवीन द प्लेन लाई कर रही थी। कहाँ, प्लेन मतलब जो एक्सिस है उनके बीच में लाई कर रही थी, लेकिन जो ई जी वाली ऑर्बिटल थी वो एक्सिस पर ही लाई कर रही थी, इसलिए इन्हें एक्सियल कहा है, और ये एक्सिस पर लाई नहीं कर रही हैं इसलिए इन्हें नॉन एक्सियल कहा है। तो जो जनरल शेप होती है डी ऑर्बिटल की वो कैसी होती है, डबल डम्बल, यानी कि दो डम्बल साथ जोड़ दो तो शेप बन जाती है डी ऑर्बिटल की।
उसके बाद देखते हैं डी ऑर्बिटल की शेप किस किस तरीके से होती है। तो हमने अभी पढ़ा कि D X Y D X Z और डी वाई जेड कहाँ होती हैं? एक्सिस के बीच में होती हैं। कहने का मतलब ये था, इससे आपको आसानी से समझ आएगा। मान लो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ठीक है? तो जो डी एक्स वाई ऑर्बिटल होगी वो इन दोनों एक्सिस के बीच वाली जगह में होगी। तो वही किया है हमने, एक ऑर्बिटल ये रही, मतलब एक लोब ये रहा और एक लोब ये रहा, ठीक है? ऐसे ही जो डी एक्स जेड है वो जेड एक्सिस और एक्स एक्स वो जेड एक्सिस और एक्स एक्सिस के बीच में होगी और D Y Z Y axis और जेड एक्सिस के बीच वाली जगह पर होगी। उसके बाद हमने पढ़ा था कि D X square minus Y square कहाँ होगी? एक्सिस पर ही होती है। तो ये देखो एक्स और वाई आ रहा है तो ये एक्स एक्सिस पर है और ये वाई एक्सिस पर है, ठीक है? बीच में नहीं है, बीच में ये थी, ये एक्स एक्सिस पर ही है, जो भी एक्सिस इंक्लूड करी हैं उन पर ही हैं लोब्स, ठीक है? ऐसे ही डी जेड स्क्वायर में हमने पढ़ी थी, ये स्पेशल तरीके की ऑर्बिटल थी। क्या पढ़ा था हमने कि जो एक लोब होता है, मतलब एक ऑर्बिटल होती है, वो तो ऐसे जेड के अलोंग होती है, मतलब जेड एक्सिस पर बनी होती है, और न्यूक्लियस के चारों तरफ एक रिंग जैसा स्ट्रक्चर होता है जो एक्स वाई प्लेन में होता है। These are two there are two nodes in D orbital. जो डी ऑर्बिटल है उसमें दो नोड्स होते हैं। अब नोड से आप ये याद रखना, <clears throat> अगर कहीं लिखा हो radial node, R A D I A L radial node और एंगुलर नोड, तो ये दो अलग-अलग तरीके के नोड्स होते हैं, रेडियल नोड और एंगुलर नोड। तो आपको ध्यान रखना है रेडियल नोड। अगर कोई टोटल नोड्स पूछता है तो रेडियल नोड और एंगुलर नोड दोनों देखोगे, वरना जनरली हम देखते हैं केवल रेडियल नोड। तो यहाँ पर हम रेडियल नोड की बात कर रहे हैं। तो डी ऑर्बिटल में कितने होते हैं? दो होते हैं। पी में कितने पड़े हमने? एक, और एस में कितना पड़ा? जीरो। अब देखो यहाँ एक एडिशनल चीज़ है, सब एक्स्ट्रा में है ये चीज़, आपको फ़ायदा करेगी। N equals N minus L minus one. अब यहाँ पर ये जो n है ये बताता है कि कितनी रेडियल नोड्स होंगी। जो छोटा n है वो है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, L का मतलब है एजीमुथल क्वांटम नंबर और माइनस वन। अगर कोई टोटल नोड्स की बात करता है तो मतलब एंगुलर नोड्स और रेडियल नोड्स, लेकिन ये फॉर्मूला किसके लिए है? केवल रेडियल नोड्स के लिए, ठीक है। उसके बाद एक एग्जाम्पल देख लेते हैं इस नोड वाली चीज़ पर कि मान लो थ्री पी ऑर्बिटल दी है और कहा है थ्री पी ऑर्बिटल में नोड्स बताओ, तो कैसे बताएंगे? थ्री पी में हमें एन पता है थ्री है, एल पता है वन है, तो हम इस वाले फॉर्मूले से इसकी रेडियल नोड निकाल सकते हैं। तो three minus one minus one equals to आया वन, यानी कि थ्री पी में कितनी रेडियल नोड है? एक रेडियल नोड है। अब अगर कोई पूछे एंगुलर नोड कितनी है, तो जो एंगुलर नोड होती है वो एल की वैल्यू के बराबर ही होती है। एल की वैल्यू कितनी थी? वन, तो एंगुलर नोड हो गई वन। और जो टोटल नोड होती हैं वो किसके बराबर होती है? एन माइनस वन के बराबर। अगर हम इसी एग्जाम्पल में देखें तो एन था हमारा थ्री और minus one, three minus one equals two. तो जो टोटल नोड्स होंगी यानी कि एंगुलर प्लस रेडियल वो होंगी टू, वरना होंगी केवल रेडियल नोड्स वन। ओके, तो ये था हमारा एटॉमिक ऑर्बिटल का पूरा कॉन्सेप्ट। आई होप आपको समझ आया होगा। आपको जो भी प्रॉब्लम हो या जो भी और टॉपिक समझने हो आप कमेंट कर सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो उस पर ही बना दूंगी। पढ़ते रहिए। And that's all for today. Thank you.